नमश्चकार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नदीनी यादो वक्त वो चुका है खबर का प्रदूशड के मामले में दिली के हालात इस समय गंफीर है राजधानी में AQI खतनाक श्रेडी में दिली के AIGI एरपोर्ट के स्टेशन पर सुबा पांच बज़े के वक्त AQI 489 दर्च किया गया वहीं नोड़ा के सुबा वक्त AQI 562 दर्च किया गया वहीं दिली में AQI 450 के पर पहुँच गया ये काफी गंफीर और खतनाक सित्य है दिली के सीम अरविंद केजरीवाल ने एलान किया है कि राजधानी दिली में कल 5 नवंबर से प्राइमरी स्कूल बंद होंगे लक्नों में भी हवा प्रदूशर की मात्रा में वृध्धी देखी जा रही है गाज़्याबाद की हवा स्वास के लिए हानिकारक हो गई है शेहर में AQI 408 पर पहुँच गया है बता दे कि पॉल्यूशन से प्रदूशर से दिली की हवा एक्दम AQI बढ़ता ही जा रहा है लागाता लोगों को सासे लेने में दिक्कते हो रही है और वहीं के अज़ सीम केजरिवाल ने स्कूलों को और एवेन में चलाने का निदेश दिया है आपको बता दे कि प्राइमरी स्कूल बंद कर दिये गये है प्रदूशर के चलते AQI के मताबिक दिली के गम इस वक्त AQI बहुत ही जादा बढ़ चुकी है वइप प्रदूशर के चलते दिली में यूपी में देखा जा रहा है आपको यह बता दे कि दिली में प्राइमरी स्कूल कल से प्राइमिरी स्कुल बंद कर दिया गया है तो और इस पे अधिक जानकारे के लिए हमारे साथ सयोगी आगरा से जिशान हमारे साह जूड़ेंगे और लखनों से विभांषु हमारे साह जूड़ेंगे विभांषु देखा जाया तो पॉल्यूशन के कारण एक्यू आई लगातार बढ़ते जा रहा है जिस पर लखनों में भी इसका एक्यू आई बढ़ा हुआ है अगर बात की जाए देज की वाज धादी दिल्ली में तो आपने अभी कहा कि और एंड इवें तवीके से स्कूलों को तराए जा रहा है इसका सीधा नंदनी की बात की जाए तो कही ना कही पराली और दिवाली का तेवहार खतम हुआ है जिसमें लंबे सादात में लोग पटाके जलाते हैं पटाके जलाने के साथ साथ कही ना कहीं देखा जाए तो जो गारियों की संक्या है उसमें इजाथा दिम पे दिम होते जा रहा है जिसका सीधा असर कहीं ना कहीं हमारे परिवरंत पड़ते हुए नजर आया है जिसका ये कि अब जो एक युवाइवन है वो अपने वेंग लेग पर जाचुका है अगर बात करें तो दिल्ली आप से सब्सक्रतर बात करें तो यहां का इक यहां तो बैयासी है वह कि एकर में लेवल होती है जो फित बीडिर वारी गारियां और साथी साथ सडकों पर देखे तो अगर बाय तो जो इदार की जो सहर से आंदर बाहां जाम है इसके कहीडा कहीड के प्रदूसर आप को खराब कर रहा है जिसका जिसकी वज़े से कही ना कहीं जो आम जन्मानस है वो इसे समस्याओं से दूज़गा है अगर बात की जाए तो अगर देखे तो इस वक्त धान की खेट लगाए जाते हैं और भान के खेट में कुछ जगों पर खाशकर पंजाब और हभियाना में उपर की फसल काशी जाती है और नीचे की फसल को जेट में जला दिया जाता है इसे साफ दौर ते इसका जो असर है वो प्रदूसर पे चल जाते हुए नज़र आता है और बात की जाए इस भारी तपूस है वो ज्यादा देखने को मिला है और पदूसर भारी मात्वा में कहीं ना कहीं वाई पदूसर की वज़े से आज एक फिवाई नगल बिल्ली समय तमाम राज्यों में खराब है साथी अगर राजधानी लत्लव की बात करें तो यह भी कहीं ना कहीं एक क्राफिक से जूटता हुआ सहर है और जो गारियों के निकलने वाले जुए हैं उससे कहीं ना कहीं दिवाई नगल बढ़ते हुए अगर बात करें तो बीते जिनों दिवाली खतम हुई इसके पटाके जलाए जाते हैं तो कहीं ना कहीं इसका असर अब प्रदूसर कर देखने को मिला है अगर कोई जलाता है तो वहां अगर कोई सूच्टा देता है तो वहां डाइल हंड्रेक पहुत कर और आगे की कामवाई करती है हर जाना लगाती है अगर बात करें तो कहीं ना कहीं आने राजों को भी से सबक सीखना चाहिए और पराली पर खास कर पंजाब और हर्याना को निवेंसर रखना चाहिए क्योंकि कही ना कही देखा जाए तो तमाम टेक्नीक आ चुके है किसी के अंदम में जो खेत में जो बाल के बाद जो उसके तने होते हैं पेर होते हैं जो धान के खास का वगर देखा जाए तो दिसम्बर और जैनरी में धान की फसल काटी जाती है और जो बाकी बचे फसल होते सब्सक्राइब करें देश जारी करने की जाओ सकता है जिससे कहीं ना कहीं हम प्रदूसर्ब को खतम कर सके अब बहतर जो वायू का वाटावरन है उसे बना सके अब देखने वाली बात यह होगी कि जहां अगर बात करें तो वालधानी देश की वालधानी दिन में और उससे सटे इलाकों में अभी सिपी बहुत नाजूक है और इस युवाई लेवल अपने टॉप मोस्ट पहुचा हुआ है तो कहीं ना कहीं स्वेप है जो मंत्राले है उसक्त में देश दिखाते हुए और पराली और साथ माल यहां अजब जादा डिखते हुए सरकों पर लगानी कि या हो सकता है और यूगों से कहीं ना कहीं करने की आओ सकता है कि आप पब्लिक ट्रांस्पोर्ट का उप्यों करें कम से कम आप गारियों को लेके सरकों को उसके हम अपने वातावरन को बहतर बना सकते हैं वहीं अगर बात की जाए तो देश की सरकार यानि की मोदी सरकार की तरफ से और साथी साथ सुबे के मुख्यमंत कि योगयानितनाथ लगतार कि एलेक्तरिक वैकिल है उसके आगे बरहाने के लिए और साह हुनन कि योगयानितनाथ एस हो जिशान आग्रा में भी लगातार प्तूशत बढ़ रहा है आप देखने एक यूआई लेवल आग्रा में भी बढ़ता जा रहा है ताजनगरी आग्रा में धुन्त की एक चादर सी चागई है जिसके कारण बच्चे और वुजर्गों को काफी समस्याओ का सामना भी करना पड़ रहा है लोग अगर बिरस्पती वार के बाद अगर लोग सुबा अपने घर से निकले तो पिर्दूसर्ण के कारण उनकी आँकों में जलन सी होने लगी इस पूरे मामले पे आगरा सीएमेस जो जिलास्पताल के सीएमेस हैं उनका भी कहना है कि जे पिर्दूसर्ण की जो धुन्द वाली चादर है इसका सीधा असर छोटे छोटे बच्चों पर और वुजर्गों पर भी काफी देखा जा रहा है इसलिए उन्होंने आगरा वासी ताजनगरी के वासीयों से एक अपील की है कि लोग अनाविस्था खुरूफ से घर से बाहर निकले हैं वरना अपने घर पर रहा हैं और मार्क्स का जो उप्योग है उसको जरूर करें जिससे के कही ना कहीं पिर्दूसर्ण से बस सकता है इस वक्त हमारे साथ कुछ लोग भी मुवजूद हैं हम उनसे भी आपकी बात करा देते हैं कि प्रदूसर्ण को लेकर किस तरीके की समस्याइं आ रही हैं तो उसके बाद में मैंने प्रिशा तो दिखाई नहीं दे रहा है इतना प्रदूसर्ण है कुछ दिखाई नहीं दे रहा था आँखों में ऐसी चल्मिल सी हो रही थी तो हमारे बच्चे भी कह रहे थे पपा आज तो सूरद नहीं लेकर थंड हो गही क्या मैं तर्ण नहीं है यह चीज जो है जो प्रदूसर्ण हो रहा है आज पास लोगों को समझाते हैं वो भी नहीं मानते हैं अब जितनी हवा चलती है फरारी भी जलाई जा रही है गवेर्मेंट भी यह कहती है कि इन्दो कर जूरबा न लगए गवर्मेंट नहीं सारी जी निकाल रहती है कि परारी बो नश्ट कीा जा सकता है तबाई भी निकाल लगती है लेकिन हम लोग समहत सóriaने वाली नहीं है पपलिक में एक ज्सुद रही तब आत्म ही होती है। जो बच्चे हैं और जो लोग हैं उनको भी काफी समस्या होती है। एक बच्चा भी हमारे साथ है। हम उससे बात किरा देते हैं विरस्मतिबार की बात वो अपने घर से निकला तो उसको किस तरीके की समस्या का सामना करना पड़ा। मिटक क्या नाम है आपका। मेरा नाम है सब्सकेर्ण का कि इस तरीके प्रिदूशन की बचे आपकी आंखुम मैं आपकी आंखो मैं जलन बगिरा किस तरीके लिए उसको आपकी निकला ता साइकल चला जिल आख चला थे चला ते आंखो हारे जलन के मारे अःट तो कैसा लग रह तो आको में जला नूरी ती और लाल पन चाहरा था तो आपके डॉक्टर को चेक करा यह पर्दूसन के मारे हो रहा है देखा आपने यह एक छोटा सा नावालिक बच्चा है तो यह भी साफ तोर से बता रहा है कि सुबह मैं जब घर से निकला तो मेरी आंकों मैं जलन सी हो रही थ करते कारण कि दून्द के कारण आकों मैं जलन हो रही हो पर रही है क्ई दो दिन में जब्यों स्बसराइन में जलन सission कि भी बड़ी बात कि अभी कुछ दिन पूरु घीपावाली निकला है उस परब पर भी बड़ी संक्याम है, लोगोंने आतजवाजी भी जलाई, हाला कि इस बार पिर्सासन की तरफ से सरकार की तरफ से गरीन पटाकों की जलने की अनूमती थी, लेकिन लोगोंने गरीन पटाके भी चलाए, जिससे पुर्दूसान पर रोग लग सके, लेकिन कहीं कि कुछ लोगों ने पटा की भी जिला जिसके कारण के प्रदूसान काफी बढ़ गया है जी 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 शान जिस तरीके से दिली में सरकार ने पांच नमबर से प्राइमरी स्कूल बंद कर दिये हैं और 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 एन इवन में स्कूल चलेंगे जो भी आगे होगा लेकिन देखा ज ये जनता भी इसमें कहीं नहीं पर जाना होता है तो लोगों की आदत बन छुक हुए है कि लोग सब्सक्राइब पर उत आए उनके पाल उसी से जाता है हाला कि यह झीज़ नहीं होनगी हरा थिए ऑग मतए यह बन गई है कि लोग गाली के बगर बिलकुल नहीं हिलता है जिससे कि पॉलुसन और जो प्रदूसन है काफी समस्या आ रही है जिसके बाद और हलाके जितनी पुरानी गाली है मैं एक बात आपको बता दूँ कि आगरा जो परीबहान है उन लोगों ने जो पंदरा साल पुराने रईस्टेसन है उनको निरस्ट करने का भी ऐलान किया है क्योंकि यहां पर सबसे बड़ी बात यह है कि विस विस तरी यह इमारत है ताज आए जाए जाए कि इतनी पुराने बाहान चल रहा है स्कूटी कार इन बाहानों पर अगर रोगा दी जाए तो प्रदूसां पर कहीं हद तक रोग सकती है हद तक और अगर जैसे के नगर निगम की तरफ से अलट कर दिया जाए कि जैसे कि दुगंदार वगेरा और तोहारो पर आतजबाजी है, साधियों में आतजबाजी बगीरा का ये सारा सिलसला जो चलता है, तो कहीं न कहीं कह सकता है कि ये भी एक प्रिदूशन का बड़ा कारण बनता है. जिशायन, क्या अग्रा प्रिशासन की तरफ से कुछ निदेश दिया गया है इसको लेकर, बढ़ते प्रदूश्वर्ट को लेकर? बहुत बहुत धन्यवाद आपका जीशान तुम्हें लगतार बढ़ते पॉल्यूशन को लेकर सरकार निर्देश दे रहा है वर्क फ्रॉम होम से लेकर प्राइमरी स्कूल बंद कर दिये गए लखनों में भी हावा प्रदूशर की मात्रा वृद्धी बढ़ती देखी जा रह हो रही है शहर में एक यूआई 408 पहुंच गया है लगतार पॉल्यूशन से बढ़ते लोगों को सांसों में दिक्कत हो रही है कि बतादे कि दिल्ली में कल से प्राइमरी स्कूल बंद कर दिये गये हैं यूपी में डेंगू के मरीश लागातार बढ़ है जनवरी में 2022 से लेकर अब तक प्रदेश की डेंगू में कुल 7134 मरीश मिल चुके हैं प्रदेश में सबसे जादा 1171 डेंगू मरीश प्रयागराज में मिल चुके हैं वहीं लखनों की बात करें तो 1059 केस हैं गाजियाबाद में 513 केस अयोध्या में 459 केस और जौनपूर में 371 डेंगू के मरीश मिले हैं वहीं बीटे दिनों में लखनों में 40 मरीश मिले जबकि गोंडा में 42 लोग चपेट में आ चुके हैं उपू मुख्यमंत्री ब्रीजेस पाठक ने स्वास विबाक के अधिकालियों के साथ बैठक कर इस्थिती की समीक्षा की उन्होंने लोगों से अपील की कि प्लेटलेस पर आमतोर पर वाइरल और फीवर में कम हो जातें जरूरी नहीं कि देंगू में प्लेटलेस खटे ऐसे में देंगू को लेकर खबर आए नहीं बता दे कि लगातार देंगू का प्रकूब बढ़ता जा रहा है लगातार देंगू के मरीज मिलते जा रहे हैं चाहे वो लकनों में हो प्रयागराज में हो आगरा में हो प्रदेश के अलगल हिश्चों में गाजियाबाद में 513 केस, अयुद्या में 459 केस और जौनपूर में प्रदेश के 371 मरीश मिले हैं, बीते दिनों में लखनों में 40 मरीश मिले जबकि गोंडा में 42 चपेट में आ चुके हैं, आपको बदा दे कि उपमोंख्यमंत्री बिजेस पाथक ने स्वासविवाग के अधिकारियों के साथ बैठक कर इस दिती की समिक्षा भी की है, उन्हों प्रदेश में लगातार डिंगू के मरीश मिल रहे हैं, वहीं शहर के अलग-अलग हिस्सों से डिंगू के मरीश बढ़ते जा रहे हैं, बतारे कि यूबी में डिंगू के मरीश लागातार बढ़ रहे हैं, 2022 में जन्वरी सिले का अब तक प्रदेश में डिंगू के क्यूल 7134 मरीश मिल चुके हैं, और वहीं प्रयागराज में सबसे ज़्यादा डिंगू के मरीश देखे जा रहे हैं, लखनो में अब तक 1058 केस आ चुके हैं, गाजियाबाद में 513 केस हैं, अयोध्या में 458 केस, लगातार डिंगू के मरीश देखा जाए तो बढ़ते जा रहे हैं, इसलिए अस्पतालों में भी बेट की कमी है, दवाईयों की कमी दिख रहे हैं, बीते दिरों में लखनो की बात करें, तो 40 मरीश मिले हैं, जबकि गोंडा में 42 लोग चपेट में आ चुके हैं, जौनपूर में 371 केस मिले हैं, डिंगू मरीश देखा जा रहे हैं, उपमोख्य मंत्री ब्रीजे स्पार्टन ने स्वासविवाक अधिकारियों के साथ इसको लेकर बैठक की है, क्योंकि ये गंभी समस्या है, जुलागतार डिंगू की मरीश बढ़ते जा रहे हैं, देखा जाये तो, अस्पतालों में मरीश की लगातार लाइन लग रही है, और प्लेटलेट्स को लेकर बड़ा मुद्दा बना हुआ है, प्लेटलेट्स घट जा रहे हैं, अस्पताल में देखा जाये तो, बतादे कि लगातार डिंगू की मरीश बढ़ते जा रहे हैं, और प्रदीश अलग-अलग हिस्से से डिंगू की मरीश मिल रहे हैं, क्रियागराज में सबसे जादा डिंगू की मरीश देखे जा रहे हैं, डिंगू ने अंतरण में नाकाफी इंति जामों पर भी नाराजगी जताई जा रही है, लगतार अस्पतालों में बेड नहीं मिले हैं प्लेटलेस नहीं मिले हैं मरीश लगतार डिंगू की बढ़ते हुए जा रहे हैं आपको बता दे कि शहर के अलगल हिस्सों में डिंगू का प्रकुब देखा जा रहा है बात करें लगनों में 40 मरीश जबकि गोंडा में भी 42 मरीश देखने को मिले हैं गाजाबाद में 513 किस अयोधा में 455 किस प्रियागराज में सबसे ज़्यादा डिंगू के मरीश मिल रहे हैं लगातार डिंगू का अप्रा को बढ़ता जा रहे हैं देखा जाये तो स्वास्त मा कमे में इसको लेकर बड़ा चुनौती पूर है क्यूंकि लगातार डिंगू के केस बढ़ते जा रहे हैं और और इस इस खबर पर अधिक जानकारे के लिए हमारे साथ गोरपूर से हमारे साथ हिमांशू हमारे साथ जूड़ेंगे लगनाउस से विवेक शाही और प्रयागराज से पवन पटेल हमारे साथ जूड़ेंगे क्यूंकि लगातार इन शहरों में डिंगू के मरीज बढ़ते मिल रहे हैं विवेक देखा जाए तो लगातार देंगू को अप्रकोब बढ़ रहा है और देखा जाए तो लगातार देंगू के मरीज बढ़ते ही मिल रहे हैं अधर सुडे में तो ऐसा कोई भी सः भात जहार नहीं है जा अपना पैर mai पसार रहा हो जूडे के जंथyas कोय अभी ज़ुटी एक नियासे कर एक डाई से कई चत्रह चेसे से रेगूनों में रोज ही आ रहा है और तरी लाके इस तरफ इस प्रवायब तो के डेमु से की वहा पे और पार बहुत बदा दोग बंदों सामने आए है तो यह बहुत बदा सवाल उख रहा है पवन देखा जाए तो प्रयागराज में सबसे ज़्यादा केश देखने को मिल रहे हैं तो स्वास्त माकमिक ले कहीं न कहीं ये बहुत बड़ा चुनावती पूड है क्योंकि लागातार मरीज बढ़ते जा रहे हैं मरीजों की संख्या है वो लगातार बड़ा है अगर बीते कल की बात की जाए तो बीते कल 49 मरीजों है वो पुष्टी हुई है और अगर मोतों की बात की जा तो सरकारी आकोड़ों में अभी तक 6 मोतों की पुष्टी हुई है और अगर पूरे संख्या की बात की जा तो पूरी संक्या वो 970 बताई जा रही है हाला कि जो मरीजों की संक्या वो करीब एक हजार के आसपास के पहुँच गई है तो ऐसे में ये जो तश्वीरे है ये निश्ची तुरूब से स्वास्त महिकमे के लिए बड़ी चिंता का विशय है और एक सबसे बड़ा उन्हें उस पर प्रसनेचिन उठा है उनका कहना था कि या तो इन दवाओं में कोई कमी है या स्वास्त विभा के कारियों में तो निश्ची तुरूब से ये बड़ा सवाल भी है कि आखिर इस तरह जो मरीजों की संक्या बढ़ रही है तो निश्ची तुरूब से डिप्टी सियम का ये बयान कही ने कही स्वास्त महकमे के लिए एक बड़ा प्रसनेचिन को खड़ा कर गया है और एक बड़ी सवाल की और ये इंगित कर रहा है और ये मरीजों की संक्या है अगर उसमें कमी नहीं आती तो निश्ची तुरूब से कही न कहीं स्वास्त महकमा इसकी तरह से इसमें पुरी तरह के सिभ्मेदार होगा जी नंदिनी देखा जाये तो पवन अस्पिताले में बेट की कमी है प्लेट लेस को लेकर एक बड़ा मुद्दा उठा था बीच में तो कहीं न कहीं देखा जाये तो लगातार मरीज ये शिकायत करें कि अस्पिताल में बेड नहीं है बिल्कुल लेंदरी जिस तरीके से लगातार प्यागराज में जो डेंगू के मरीज है उनकी जो संक्या प्रतिदीन के हिसाब से बढ़ रही है और सबसे बड़ी बात यह है कि लगातार स्वास्त महकमा कहे रहा है कि हम पूरे कारियों को बड़े निश्चिंते सास्ते कर रहे है और जिस तरीके से जो कारिय हो रहे है अगर जमीनी अस्तर की बात की जा तो जमीनी अस्तर पर कहीं ने कहीं स्वास्त विवाग फेलने जर आ रहा है क्योंकि लगातार जो मरीजों की संक्या है बो बढ़ रही है और जो मोतों की संक्या वो धीरे धीर बढ़ रही है जो एक बहुत बड़े चिंता का विशा है और कहीं ने कहीं जो लोगों की शिकायते हैं जैसा कि भी कुछी दिनों पहरे की बात की जाए तो प्रियाग राज में वीडियो सोसल मीडिया पर वाइडाल हुआ था जिसमें कहा गया अब तक मरीज को डेंगू के मरीज को प्लेटलेस की बज़ा मुसमी का जूच चड़ा दिया गया था तो इस तरीके की जो तस्वीर अभी तक आई है एक बड़ा सवाल ख़ड़ा करती है कि आखिर स्वास्त भीजा इस तरह की लापरवाही क्यों कर रहा है और क्यों यहां पर लोएब मरीजों को इस तरह की समस्यों से दोचार होना पड़ रहा है हाला कि अगर बात की जा सरकारी आकड़ों की तो सरकारी आकड़ों में नहीं अस्पाल में दवाओं की कमी है नहीं प्लेटलेट की कमी है नहीं बेट की कमी है लेकिन जो मरीजों की परेशानी है वो कही नहीं नाजर हो रही है बडा चिंता का विशा है जी नंदीनी हमाजू देखा जाए तो गोरकपुर में भी लागातार देंगू की मरीज बढ़ रहे हैं जाए सब्सक्राइब अब हाँ पर सरकारी स्पतालों की बनी हुई है जाए सब्सक्राइब आए जाए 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 जाएं उसको पर से पर दिया रहे है वहां पर देगु के लगाने के लिए नाकाटी वाड़ित हो रहा है। वहां पर देगु के लारवा जो है वहां पर देगु के लारवा जो है। देखा जाए तो कहीं ना कहीं साफ सफाई भी कर दे लेकिन गाओं में बड़ी समस्या होती है। नगर निगम वहां नहीं पहुच बाते हैं। तो देखा जाए तो गाओं से भी देंगु के मरीज लागातार बढ़ रहे हैं। नगर चंदर नगर ऐसे लिगन जो हो गए। ऐसे कई शित्र हैं जहां पर रोज़ा आना जो चेत्र है। जो है काफी ज्यादा मात्रा में जो देनु के संचोविज मिल ला है अगर तलकी बात कि जाए तर चाली स्वरीग जो है लगनों का बिजन चेत्रों में भी मिले हैं जाता है चंदा नगर में पार्ट मान दर्श किया है तो ग्रामीर असर की तो बादी चोड़िए नगनिगम क अर्वा तो ग्रामीर खीघन को सब्सक्लावर दीनटल जाए तो यह जहांके इमीन फिल पड़ीज ऑस्विłem अरु जीजु नगर को सब्सक्राइब करें लोग व्लड टेस्ट की लंडी डाइने जो है इस तरह से लगों की लोगों की जैन में इस तरह से बैट अगया आए कि वह वारेश की और उने पर भी पैनिक चर लेते रहें क्योंकि दोनों में एक प्रेशलेश रखना एक सामाने सी बात है जोनों अधिकारियों के साथ बैठा करें समिक्षा करें तो अभी कित्री उने डेश की जरूत है सक्त कारवाई की जरूरत है क्योंकि अस्पतालों में लगातार ये की शिकायत बनी हुई है क्योंकि बेध की कमी है प्लैटले ड़त की कमी है सकत्या और थो world लोगी जाए कि लिए बाद रहुतनने मरीज को यही रिंग डिमिखेनी घ्रियों के व्रियों करुआ है early सब्सक्राइब गटाने के लिए ही और सुझे की सरकार ने अपर समंत्री विजियस पाठग ने एक केरी मेडिस्टिन प्रोग्राम भी सुरू किया है जो बड़े से बड़े असफ़ताल है यहां पे वहां पर सुचानिक की जाएगी और सुबह दस से बारे बैसर प्रोग्राम लोग घर बैटे ही यह दप्रोग्र से परामर्स लेग सकेंगे और इसकी पहल जो है अब यूची में सुडो गई है एक अग आईडी भी ड़क्र शाफ्री बनेगी ताकि मरीजों की संख्या है जो मरीज वे जा रहे हैं उंकी संख्या में किया सब्सक्राइब गटाई जा स दिखे नंदिनी लगाता जैसा कि मैंने पहले बताया कि प्रियाग राज में लगाता डेंगू के मरीजों की संख्या बढ रहे हैं अगर जिले के ऐला जिकारियों की बात की जाया है तो मुझ से चिकित्या जिकारी जिकारी ने साब कर पर कहा है dalla जिकारी ने साब तबाओं का छिड़काओं किया जाए लेकिन अगर जमीनी अस्तर की बात की जाए तो जमीनी अस्तर पर कई ऐसे जगह हैं जो चिन्नीत है जहां पर अभी तक ना ही कोई सास्त विभाग होचा है ना ही सफाई विभाग के कोई लोग पहुचे है और गंदगी का जो आलम है वो कई तस्वीरें सामने आती है जो सोचने का विशे होती है कि आखिर गाओं में लोगों के जिंदगी के साथ खेलवाड को किया जाता है कई ऐसे गाओं है और कई अगर निगम की तो नगर निगम चुकी सहरी छेतर में आरकाम करता है, तो सहरी छेतर में भी जो डेंगू के मरीजों की संख्या है, उसों भी कहीं भी कमी नहीं देखी जा रही है, तो कहीं नहीं नहीं खड़ा होता है, कि आखिर क्यों मरीजों की संख्या में कमी नहीं आ रही है, क्या दवा तो निसी तुरूप से जो इस्तिती है बहुत ही चिंता का विशय बन जाएगी है मांशु देखा चाहे तो गोरा कुर्वेवी लगतार केस बढ़ते ही जा रहे हैं आपनी जिस तरीके से बताए कि इसपेतालों में बेठ की कमी नहीं है प्लेट लेट की कमी नहीं तो क्या नगर दीगम और क्या कुछ कर रही इसको लेकर फॉगिंग एंटी लार्वा के लावा और क्या कुछ कर रही है प्रिल्कुल नगर नीगम की बात कर दे तो नगर नीगम के जिसमें भी लोग हैं वो चार करने में जूरे गए हैं कि पुरी तरसे इसकी जाज की जाए कि कहां कहां पानी खटा है और उनके एक खिलाव के अलान के जा लेकिन यह जो है एक जमीनी अस्तर पर आजी इस तर पर होता है है कि जहां भी दृढ़ मरीज ईलते हैं उटेव बीकर्ग कर दिया जाता है अब हुर्म कर दिया जाता है में कि अज्धता है कि FEMA फal थ Ol पर दो पर दो पर दो आपका वेवेक लग्राओं से हमारे साथ जूड़े थे वेवेक बहुत बहुत धन्यवाद आपका रुकते हैं छोड़े से ब्रेक के लिए बढ़े रही है हमारे साथ देखे रही प्राइम टीवी